Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों RTE एक्ट, जी हाँ दोस्तों, RTE एक्ट का फुल फॉर्म है राइट टू एजुकेशन एक्ट, अनिवार्य एवं निःशुल्क बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2011 के अंतर्गत ये प्रावधान है कि किसी भी गांव में, किसी भी समुदाय में कितनी आबादी पे प्राथमिक विद्यालय खुलेगा और कितनी आबादी और कितनी दूरी पे उच्च प्राथमिक विद्यालय खुलेगा। अगर किसी गांव की आबादी यानी वहां पे रहने वाले व्यक्तियों की संख्या 300 है और उसके आसपास एक किलोमीटर के दायरे में कोई भी प्राथमिक पाठशाला नहीं है, तो वहाँ पे दोस्तों प्राथमिक विद्यालय की सरकार स्थापना करेगी। ऐसे ही उच्च प्राथमिक विद्यालय, अगर किसी गांव की आबादी 300 व्यक्तियों की है और उसके तीन किलोमीटर के दायरे में, तीन किलोमीटर के रेंज में कोई भी अपर प्राइमरी स्कूल यानी कक्षा छः से आठ तक विद्यालय नहीं है, तो वहाँ पे कक्षा छः से आठ तक विद्यालय खोलना सरकार का विधिक और नैतिक दायित्व है। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश में ऐसे क्षेत्रों की, ऐसे एरियाज़ की पड़ताल की जा रही है जहाँ पे शिक्षा की लौ अभी तक ऐसे एरियाज़ में नहीं पहुंच पाई है, यानी RTE right to education act नियमावली 2011 के दायरे में अब बातें ऐसी हो रही हैं, ऐसे क्षेत्रों की हो रही हैं जहां पे 300 आबादी होने के बावजूद एक किलोमीटर के दायरे में कोई प्राथमिक पाठशाला नहीं है, वहाँ पे विद्यालय नए खोले जाने हैं। ऐसे ही 300 आबादी मौजूद होने के साथ साथ तीन किलोमीटर के दायरे में कोई कक्षा छः से आठ तक विद्यालय नहीं है, वहाँ पर भी विद्यालय दोस्तों खोले जाने हैं। इस संबंध में आदेश जारी हो गया है। आते हैं आते हैं देखते हैं कि कैसा आदेश जारी हुआ है और उस आदेश के आलोक में कौन सी महत्वपूर्ण बातें दोस्तों कही गई हैं।
दोस्तों, ये लेटर है, इसके प्रेषक हैं शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ, सेवा में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश। पत्रांक शिक्षा निदेशक बेसिक नियोजन six four six seven two dash six four seven four seven oblique two zero two zero dash two one दिनांक इक्कीस दिसंबर 2020। यहाँ बात दोस्तों ये हो रही है, विषय यहाँ पे ये हो रहा है कि मुख्यमंत्री समग्र विकास योजना के अंतर्गत सूचना मांगी जा रही है। क्या मांगी जा रही है? महोदय, कृपया शासन के पत्र संख्या U O forty two oblique sixty eight dash five dash two zero two zero दिनांक तेरह नवंबर 2020 जो महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ को संबोधित है, का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा ध्यानाकृष्ट किया गया है कि निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार नियमावली 2011 में विद्यालय स्थापना के संबंध में निम्नोक्त व्यवस्था है। अब इस नियमावली में विद्यालय स्थापना, नया स्कूल स्थापित होना है, उसकी क्या व्यवस्था है, हम आपके सामने दोस्तों प्रस्तुत करते हैं। नियमावली ये कहती है फोर का, यानी RTE act 2011 जो कि यूपी में इम्प्लीमेंट हुआ, उसकी नियमावली चार का ये कहती है कि कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों के संबंध में ऐसी बस्ती में विद्यालय स्थापित किया जाएगा जिसके एक किलोमीटर की दूरी के अंतर्गत कोई विद्यालय नहीं है तथा न्यूनतम आबादी 300 है। तो दो, दोस्तों आपने देखा प्राथमिक पाठशाला यानी कक्षा एक से पाँच तक की जो पाठशाला है उसका नियम ये कहता है कि एक किलोमीटर की दूरी का जो दायरा है वहाँ कोई स्कूल नहीं है और वहाँ पे तकरीबन 300 व्यक्तियों की आबादी रह रही है, उनके लिए स्कूल की रिक्वायरमेंट अगर हो तो सरकार करे। वहाँ पे अगर स्कूल नहीं खुला है, कोई भी विद्यालय नहीं है, तो ये सरकार का विधिक और नैतिक दायित्व है कि 300 की आबादी और वन किलोमीटर के रेंज में कोई स्कूल ना होने की स्थिति में वहाँ स्कूल खोला जाए। आगे चलते हैं। फोर खा क्या कहता है इसी नियमावली का कि कक्षा छः से आठ तक के बच्चों के संबंध में ऐसी बस्ती में विद्यालय स्थापित किया जाएगा जिसके तीन किलोमीटर की दूरी के अंतर्गत कोई विद्यालय नहीं है तथा न्यूनतम आबादी 300 है। तो कक्षा छः से आठ यानी जूनियर हाई स्कूल जिसे हम बोलते हैं, अभी तक इसे हम जूनियर हाई स्कूल और पूर्व माध्यमिक विद्यालय बोलते थे, लेकिन अब उत्तर प्रदेश में कोई भी विद्यालय इस नाम से नहीं जाना जाएगा। अभी हाल ही में डॉक्टर सर्वेंद्र विक्रम बहादुर सिंह शिक्षा निदेशक बेसिक ने पत्र द्वारा ये अवगत कराया है समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को कि अब कोई भी विद्यालय जूनियर हाई स्कूल पूर्व माध्यमिक विद्यालय के नाम से ना जाना जाएगा। अब अगर वो जाना जाएगा तो उसे उच्च प्राथमिक विद्यालय ही केवल कहेंगे, यानी दीवालों पे जो लिखा रहेगा वो लिखा रहेगा उच्च प्राथमिक विद्यालय। आगे चलते हैं। इस संबंध में मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना अंतर्गत चयनित राजस्व ग्राम निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार नियमावली 2011 के मानक के अनुसार प्राथमिक ऑब्लिक उच्च प्राथमिक विद्यालय के निर्माण से सेवित है अथवा नहीं के संबंध में अपनी आख्या शासन को तत्काल उपलब्ध कराने हेतु निर्देशित किया गया है। उपर्युक्त के संबंध में आपको निर्देशित किया जाता है कि वांछित सूचना निर्धारित प्रारूप पर दिनांक 18 दिसंबर तक प्रत्येक दशा में निदेशालय के email ID director basic education at the rate of Gmail dot com पर हार्ड एवं सॉफ्ट कॉपी में उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। संलग्नक उक्तवत। भवदीय डॉक्टर सर्वेंद्र विक्रम बहादुर सिंह, शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ। 18 दिसंबर का ये दोस्तों पत्र है और आप देख सकते हैं क्या सूचना मांगी जा रही है। सूचना यही मांगी जा रही है कि कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों के संबंध में ऐसी बस्ती जिसके एक किलोमीटर की दूरी के अंतर्गत कोई विद्यालय नहीं तथा न्यूनतम आबादी 300 है। दूसरी सूचना मांगी जा रही कक्षा छः से आठ तक के बच्चों के संबंध में ऐसी बस्ती जिसके तीन किलोमीटर की दूरी के अंतर्गत कोई विद्यालय नहीं तथा न्यूनतम आबादी 300 है। फिर दोस्तों बात हो रही है मुख्यमंत्री समग्र ग्राम विकास योजना अंतर्गत चयनित राजस्व ग्राम निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार नियमावली 2011 के मानक के अनुसार प्राथमिक ऑब्लिक उच्च प्राथमिक विद्यालय के निर्माण से सेवित है अथवा नहीं। अब इस योजना के अंतर्गत यहाँ पे ये जो सूचना है वो मांगी जा रही है कि माननीय मुख्यमंत्री की समग्र ग्राम विकास योजना अंतर्गत चयनित जो राजस्व ग्राम है वो निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार नियमावली 2011 के मानक के अनुसार प्राथमिक आब्लिक उच्च प्राथमिक विद्यालय के निर्माण से सेवित है या नहीं। तो जो भी मुख्यमंत्री का ये जो समग्र ग्राम विकास योजना है, उस योजना के अंतर्गत जो चयनित राजस्व ग्राम है वो RTE के मानक को फॉलो करते हैं या नहीं, ये इन्फॉर्मेशन मांगी जा रही है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा, आशा करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा, क्योंकि RTE का जो ये मानक है, जो ये कहता है कि एक किलोमीटर के दायरे में अगर कोई प्राथमिक पाठशाला नहीं है और 300 वहाँ आबादी है तो वहाँ प्राथमिक विद्यालय स्थापित किया जाए। वहीं RTE का मानक ये कहता है कि तीन किलोमीटर के दायरे में अगर कोई अपर प्राइमरी स्कूल नहीं है और वहाँ 300 की आबादी है तो वहाँ पे उच्च प्राथमिक विद्यालय खोला जाए। ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक बनता है, प्लीज़ आप इसे लाइक करें। लेकिन अगर आप अभी भी डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.